हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। आप लोगों को पता ही है कि डेली बेसिस के ऊपर बहुत सारी BREAKING NEWS आती रहती है। तो चलिए जितने भी इंपॉर्टेंट खबरें एक ही वीडियो में कवर करने की कोशिश कर लेते हैं। सबसे पहले शुरुआत करेंगे अमेरिकन बाजार कैसे चल रहा है। तो फिलहाल वीडियो बना रहा हूँ तब तक 200 पॉइंट की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है, मतलब हाफ परसेंट के आसपास अमेरिकन बाजार फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। वीडियो को क्लोज करने से पहले एक बार वापस इसको ज़रूर हम लोग विजिट करके देखेंगे कि क्या परफॉर्मेंस चल रहा है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो सन फार्मा, सो सन फार्मा की अगर हम लोग बात करें तो खबर आप मतलब ये पुरानी बात है बट इससे रिलेटेड अपडेट अभी आया है। सो सन फार्मा ने एडमिट किया है किस चीज़ से रिलेटेड कि उनका बिजनेस अफेक्ट हुआ था, जो सेकेंड मार्च में हम लोग को जो रैंसमवेयर जो अटैक यहाँ पे हुआ था, राइट, इसी चीज़ के चलते। तो ये चीज़ों को उन्होंने एडमिट किया, पहले ये चीज़ों को उन्होंने क्लियर कट एडमिट यहाँ पे नहीं किया था। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो कि आपको पता है यहाँ पे होने चाहिए। Then बात करेंगे एचडीएफसी, जो कि कुछ ही दिनों का मेहमान है। आपको पता है कि अभी ये कंपनी हट जाएगी एंड सिर्फ आपको एक ही स्टॉक देखने को मिलेगा एंड वो है एचडीएफसी बैंक, क्योंकि इनका मर्जर है। सो, उसके पहले हम लोग यहाँ पे ज़रूर कह सकते हैं कि एचडीएफसी क्या करने वाला है, समवेयर अराउंड 57,000 करोड़ का फंड यहाँ पे रेज करने वाला है थ्रू एनसीडी, राइट। तो ऑब्वियसली इतनी बड़ी कंपनी है, इतना बड़ा ग्रुप है, तो इनके लिए ज़्यादा कोई दिक्कतें तो यहाँ पे नहीं होंगी। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो कॉफ़ी डे एंटरप्राइज, तो अच्छी खासी पाँच छः परसेंट की गिरावट। वैसे तो आज के दिन हर एक स्टॉक की अच्छी खासी बैंड यहाँ पे बजी हुई थी। सो, इस कंपनी की बात करें तो अलग से एक खबर भी यहाँ पे सामने आ चुकी है कि सेबी ने इनके ऊपर लगभग एक करोड़ की फ़ाइन यहाँ पे लगा दी है, राइट। तो मतलब जो हम लोग को केस देखने को यहाँ पे मिला था डाइवर्जन से रिलेटेड, फंड डाइवर्जन की बात करें तो, तो इसी से रिलेटेड अलग अलग चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो ये कुछ पॉइंट्स आप लोगों को पता है यहाँ पे होने चाहिए। Then बात करेंगे दोस्तों तो Tata Motors. तो Tata Motors से रिलेटेड एकदम धमाकेदार खबर सामने आ रही है। मतलब बोलते हैं ना कि इस चीज़ की भी शुरुआत हो चुकी है। हम मतलब अगर आप मेरे बहुत पुराने वीडियोस को देखोगे, लगभग एक से डेढ़ साल पुराने वीडियोस को, तभी इस पॉइंट को यहाँ पे मैंने मतलब हाईलाइट करके बोला था। कौन सी चीज़ देखिए, आपको पता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड हम लोग को अभी डिमांड देखने को मिल रही है। तो पैसेंजर व्हीकल, इससे रिलेटेड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स तो हम लोगों ने देख लिए। तो इसी से रिलेटेड जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि जो कमर्शियल व्हीकल्स भी होते हैं, राइट, उससे रिलेटेड भी डिमांड आएगी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल चाहिए करके। सो, इससे रिलेटेड हम लोग को न्यूज़ देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि समवेयर अराउंड टाटा मोटर को पाँच हज़ार यूनिट्स का ई कमर्शियल व्हीकल का ऑर्डर यहाँ पे मिल चुका है, साइन यहाँ पे हो चुका है एग्रीमेंट। तो बहुत ही कमाल की न्यूज़ देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो इस न्यूज़ के चलते टाटा मोटर के ऊपर आप क्या कर सकते हो, फोकस रखते हैं, बट ये लॉन्ग टर्म की खबरें आप सभी लोगों को पता है। Then बात करेंगे B L S international services limited. So B L S international की बात करेंगे तो आज के दिन एक खबर देखने को मिली कि अच्छी न्यूज़ है।
एग्रीमेंट किया है उन्होंने पोलैंड की जो एम्बेसी था उनके साथ, राइट, जो उनका वीज़ा आउटसोर्सिंग के जो सर्विसेज रहते हैं, इससे रिलेटेड इनके लिए पॉजिटिव खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब बिजनेस के एक्सपांशन की खबर है, आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो। देन बात करेंगे लार्सन एंड टूब्रो, तो एल एन टी के लिए तो ये रोज़ का हो चुका है, 2000 से लेकर ढाई हज़ार करोड़ का एक और ऑर्डर इन कंपनी को यहाँ पे मिल चुका है। सो ज़बरदस्त ये कंपनी आप लोगों को पता ही है, डेली बेसिस के ऊपर कुछ ना कुछ ऑर्डर बुक तो इनका बहुत ही टाइट रहता है, दो सवा दो लाख करोड़ के आसपास का ऑर्डर बुक रहता है, राइट। इंडिया की आन बान शान में ये कंपनी हम लोग को देखने को मिल जाती है। ये मतलब पूरा इंडस्ट्री आप बोल सकते हो, कौन से सेक्टर में ये कंपनी नहीं है, ढूंढना पड़ेगा, इतनी बड़ी कंपनी। इसका अर्थ ये नहीं कि आप ब्लाइंडली जाके निवेश करो करके, ये कंपनी का जो चाल ढंग है वो कंपेरेटिवली थोड़ा स्लो रहता है, क्योंकि इनका जो मेन एक्सपोजर है वो इंफ्रा में हम लोग को देखने को मिल जाता है। प्लस ये ऊपर से बाकी जितने भी एल एन टी ग्रुप की कंपनीज है उसकी पेरेंट कंपनी है, सो उनका सब कुछ जो भी कंसोलिडेशन वाला जो परफॉर्मेंस आता है वो इसी के अंडर देखने को मिल जाता है, इसलिए इसका जो चाल है वो थोड़ा स्लो है, बहुत बड़ी साइज़ की कंपनी है, ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। देन बात करेंगे महिंद्रा एंड महिंद्रा, ज़बरदस्त कंपनी है, बट फिलहाल अगर हम लोग बात करें बोफा सिक्योरिटीज़, राइट, उन्होंने महिंद्रा एंड महिंद्रा का जो परफॉर्मेंस है उसको डाउनग्रेड कर दिया है। सो, पहले उन्होंने रेटिंग दी थी कि बाय करके चलो, अभी वो बोल रहे हैं कि नहीं, उन्होंने न्यूट्रल कर दिया, बट ऐसा क्यों, इसके पीछे का रीज़न क्या है? तो आप सभी लोगों को पता है दोस्तों कि जो अभी अनसीजनल जो रेन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है, राइट, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात यहाँ पे नहीं होती, एंड उसी के साथ साथ जो मानसून भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है आने वाले समय में, राइट, मतलब जो हम सोचते कि इस वक्त बारिश यहाँ पे होनी चाहिए वो भी ट्रैक पे देखने को नहीं मिल रही है, एंड जो जिस टाइम पे बारिश नहीं होनी चाहिए उस वक्त बारिश यहाँ पे हो रही है, तो इसके चलते बहुत सारा मतलब फसलें हम लोग को बर्बाद होते हुए देखने को मिल जाती है, राइट। एंड इसी चीज़ के चलते जो डिमांड है किस चीज़ का, ट्रैक्टर बिजनेस का, वो हम लोग को लो देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। ये एक्सपेक्टेशन बोफा सिक्योरिटीज़ ने अपने रिपोर्ट में किया है, इसलिए उन्होंने पहले ही तो इसको बाय करने के लिए बोला था, बट अभी इन्होंने चेंज कर दिया। क्यों? क्योंकि अनसीजनल रेन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है इसी चीज़ के चलते, एंड आने वाले समय में भी टाइमली मानसून में गड़बड़ी हो सकती है, इसी चीज़ के चलते उन्होंने एम एन एम के टारगेट को यहाँ पे डाउनग्रेड किया है। इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी बर्बाद हो जाएगी करके, पहले उनका टारगेट 1500 के आसपास समवेयर अराउंड देखने को मिलता था, अभी उन्होंने 1300 के आसपास किया है, राइट। अभी भी परफॉर्मेंस अच्छा ही मान रहे हैं, बट येस जो सुपर डुपर परफॉर्मेंस था वो शायद से थोड़ा कम उनको नजर आ रहा है बिकॉज ऑफ ये जो अनएक्सपेक्टेड रेन देखने को मिला उसके चलते। देन बात करेंगे दोस्तों ग्रासिम इंडस्ट्री के बारे में। सो आज के दिन लगभग 2% के आसपास की तेज़ी देखने को मिली थी, इंडेक्स वाला ही स्टॉक है। सो इसके पीछे का रीज़न है दोस्तों लगभग 220 एकड़ की जो लैंड थी, राइट, इससे रिलेटेड हम लोग को सारी चीज़ें होते हुए देखने को यहाँ पे मिले। राइट्स की अगर बात करें तो इससे होगा क्या, तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वो हम लोग को सेटअप करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो ऑब्वियसली बिजनेस एक्सपांशन की खबर है, मार्केट ने इसको थम्स अप दिया, वही चीज़ के चलते ग्रासिम में तेज़ी देखने को मिली थी। देन आज के दिन नायका के ऊपर फोकस ज़रूर था, क्योंकि रिपोर्ट के जरिए क्यों ना आए, राउटर ने न्यूज़ को कवर किया था कि इनके 5 टॉप मैनेजमेंट के एम्प्लॉयज़ हम लोग को एग्जिट करते हुए देखने को मिले, रिजाइन करते हुए देखने को मिल रहे। इसी चीज़ के चलते हम लोग को ढाई परसेंट का गैप डाउन देखने को मिला। अभी ढाई परसेंट का गैप डाउन कम ही लगेगा, बट ये स्टॉक ही इतना ऑलरेडी गिर चुका है जो कि आप देख सकते हो। ये तो चार्ट पैटर्न थोड़ा ये हो गया, कोई बात नहीं। अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे, एक सेकेंड, ये देखिए थोड़ा सा ये बोनस स्प्लिट हुआ, बोनस हुआ था ना यहाँ पे, तो इस चीज़ के चलते वो अभी एडजस्टमेंट की दिक्कतें हो रही है, बट कोई बात नहीं। अगर मैं कुल मिला के अगर आपको बात बोलूँ तो 68% ये स्टॉक डाउन है अपने टॉप लेवल से, राइट। इसी चीज़ के चलते हम लोग को एक गड़बड़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन बात करेंगे थोड़ा सा नैस्डैक को देख लेते हैं, मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ आपके सामने नैस्डैक क्या चल रहा है। तो लाल निशान में नैस्डैक वर्क करते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि आईटी सेक्टर को रिप्रेजेंट करता है। बट उसी के साथ साथ अमेरिकन बाजार को अगर हम लोग चेक कर ले तो दो सौ सवा दो सौ पॉइंट की तेज़ी के साथ यहाँ पे चल रहा है। सो डेफिनेटली आईटी में निराशा देखने को यहाँ पे मिल रही है, बट बाकी Dow Jones में थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। रीज़न बहुत ही साफ है कि बैंकिंग सिस्टम से रिलेटेड थोड़ा सा जो एसवीबी का मामला था उसमें थोड़ी राहत देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, इसी चीज़ के चलते अमेरिकन बाजार में थोड़ा सा पॉजिटिविटी बनाया हुआ है। देन बात करेंगे टाटा कम्युनिकेशन की। सो टाटा कम्युनिकेशन की बात करें, थोड़ा वॉलेटाइल ये स्टॉक रहता है, मतलब अगर आप इसका चार्ट पैटर्न देखोगे तो बिल्कुल ऐसा फ्लैट रहेगा देन सडनली तेज़ी, बिल्कुल फ्लैट रहेगा देन सडनली तेज़ी, इस प्रकार का परफॉर्मेंस रहता है। सो सिर्फ तेज़ी देखकर जाना नहीं होता है, बट इसके रिलेटेड हम लोग को एक खबर देखने को मिली है आज ही के दिन की, राइट। जो मैसेजिंग सॉल्यूशन रहता है, राइट, वो कंपनी ने प्रोवाइड करने से रिलेटेड हम लोग को सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो जब भी बिजनेस से रिलेटेड कोई अच्छे खबरें आ जाती है तो स्टॉक पॉजिटिवली रिएक्ट करने के चांसेस पूरे पूरे बन जाते हैं। देन बात करेंगे पेटीएम। सो पेटीएम की बात करें, आज के दिन फोकस में ज़रूर था, इनको थोड़ा आरबीआई की ओर से एक्सटेंशन यहाँ पे मिल गया, तो इसी चीज़ के चलते थोड़ा सा हरा निशान एक्सपेक्टेड था जो कि हम लोग को देखने को मिला है, राइट, जो कि आप इजीली स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। देन दोस्तों बात करेंगे ITC. यस, ITC की अगर हम लोग बात करें तो इनकी गंगा थोड़ी उल्टी बहती है, मतलब मार्केट में जब भी प्रेशर रहता है ITC हम लोग को ऊपर जाते हुए देखने को मिल जाता है। वैसे तो देखा गया तो बहुत कुछ इस स्टॉक ने यहाँ पे झेला है, मतलब आप देख सकते हो कि दो सौ रुपये का नोट इसको बोला जाता था, इसके ऊपर बहुत सारे मीम्स चलते थे क्योंकि एक ही दायरे में चलता था। सो दो सौ रुपये का लेवल तोड़ दिया, देन तीन सौ का बहुत पुराना समय का रेसिस्टेंस ब्रेक किया एंड अभी ये कंपनी हम लोग को 400 के और बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। इसी चीज़ के चलते जेएम फाइनेंशियल्स की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने भी ITC का जो टारगेट है वो 440 किया है। मैंने नहीं किया, ये जेएम फाइनेंशियल ने बोला है, बाय का रिकमेंडेशन दिया है, मेरा रिकमेंडेशन है, अगेन यहाँ पे बता रहा हूँ, आप चाहो तो उनकी रिपोर्ट को यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। नो डाउट अभी जीएसटी काउंसिल की बैठक देखने को मिलेंगी, जीएसटी की जब भी बातें आती है सो सिगारेट टबैको के ऊपर हेवी टैक्स लगाने की बातचीत हमेशा हम लोग को देखने को मिल जाती है, उस वक्त थोड़ा बहुत प्रेशर देखने को मिल सकता है। बट बहुत सारे लोगों का मानना ये भी है कि ITC की जो चाल अभी हम लोग को देखने को मिल रही है, इस चीज़ के चलते ये जो खबरें आएंगी वो ITC के जो टारगेट है उसमें कोई बाधा लॉन्ग टर्म के हिसाब से नहीं डाल पाएंगी, ये भी बहुत सारे लोगों का मानना है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, एक ज़बरदस्त न्यूज़ यहाँ पे सामने आ रही है एंड अगर ये न्यूज़ सच साबित हो जाती है तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं मार्केट में एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस टेम्पररी बेसिस के ऊपर क्यों ना हो ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल सकता है एंड एक बहुत ही बोल्ड मैसेज मार्केट में यहाँ पे दुनिया भर के मार्केट में जा सकता है, बट ऐसा होना चाहिए। सो, किस चीज़ की यहाँ पे बात हो रही है तो आपको पता ही है कि अप्रैल मंथ में आरबीआई की पॉलिसी है, एमपीसी की बैठक है एंड SBI के रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक कि आरबीआई शायद से इस वक्त Rate Hike ना करे, Rate Hike जो लगातार हो रहा था 25 25 25 25 उसको रोक दे। तो क्या ऐसा वाकई में पॉसिबल है? तो ये देखना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग पैटर्न रहेगा। मुश्किल है, मुझे तो लगता है बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, बिकॉज एफ ओ एम सी में भी हम लोग को 25, अ, फेडरल रिजर्व की बात करें 25 बेसिस का Rate Hike हम लोग को देखने को मिला था एंड यूजुअली हम लोग को मैच करके चलना पड़ता है, वरना यहाँ का पैसा वहाँ पे चला जाएगा। सो बहुत ही टफ ये चीज़ यहाँ पे रहेगी। एंड प्लस अगर हम लोग देखें तो इन्फ्लेशन तो अभी भी हमारा 6% के बाहर ही है, तो उसके पहले पच्चीस, अ, या 25 बोलना मतलब Rate Hike को रोक देना थोड़ा सा जल्दबाजी भी हो सकती है। बट स्टिल हम कह सकते हैं कि SBI एक्सपेक्ट कर रहा है, उनकी रिसर्च रिपोर्ट एक्सपेक्ट कर रही है कि शायद से आरबीआई इस वक्त Rate Hike ना करे करके। अभी देख लेते हैं दूध का दूध पानी का पानी, अप्रैल में जो अभी एमपीसी की बैठक रहेगी तभी पता चल जाएगा। सो, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।